तो हमारी इस प्रैक्टिस एट का जो पहला प्रिष्ण है उसमें लिखा है किस मुगल सिना नायक के साथ सिवा जी ने पुरंदर की संधी जो की 1665 में हुई थी इस पर हस्ताक्षर किये थे तो पुरंदर की संधी सिवा जी के साथ किस ने किया था बिकल्फ आपको पढ़ना है और बिकल्फ पढ़ने के बाद फटा फटा आपको आंसर बताते चलना है तो पहले प्रिष्ण का आंसर बिकल्फ ए जैसिंग हमारा सही रहेगा दूसरे नमर पर आगे पढ़ते हैं निमल स्थान लिखे गया है तो कौन किसलिए फेमस है इसको बताइए दूसरे नमर के प्रिष्ण में बिकल्फ ए अजमेर के बारे में लिखा गया है कुवल अल इसलाम मस्जिद यह आपका पूरी तरीके से गलत है यानि कि बिकल्फ दो आपका सही रहेगा चलिए अपने तीसरे नमर के प्रिष्ण में बढ़ते हैं तीसरे नमर के प्रिष्ण हमें जोड़ा मिलाना है तो पहले हम लोग जोड़ा मिला लेते हैं बाद में हम लोग उसके आगे बिकल्फ को देखेंगे तो एक तरफ किताबों के नाम है एक तरफ उनके राइटर लिखे गया है अस्टा ध बिकल्प को देखेंगे तो आपका जो बिकल्प तीसरे नमबर के प्रिश्ण के लिए जो बिकल्प A है वो आपका बिल्कुल सही रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं अपने चौथे नमबर के प्रिश्ण पर निमलिखित मौरिश शाशक बौद धर्म के अन्याई थे यह आप को बताना है तो चौथे प्रिश्ण के लिए आपका बिकल्प D सही रहेगा दूसरे और चौथे यानि कि असोक और दसरत बौद धर्म के अन्याई थे आगे बढ़ते हैं पांचवे नमबर पर सत्पत्थ ब्राम्हण किस से सम्मंधित है तो सत्पत्थ ब्राम्हण का सम्मं था सिध्धान्त रूप में निम्लांकित वर्ष में सुविकार की गई तो कुल मिला के आपको बताना है कि सिविल सेवा की जो परिच्छा है उसको कब से स्टार्ट किया गया था तो छट्वे प्रिष्ण के लिए आपका विकल्ब भी अठारा सुत्त्रे पन बिल्कुल सही रहेगा सात्वे नमबर पर चलते हैं सोतंतरता संग्राम के दोरान अरुना आसिफ अली एक भूमी गति बिदी प्रमुक आयोजग थी तो कहने के मतलब यह है कि अरुना आसिफ अली किस आंदोलन से जुड़ी थी यही आपको बताना है तो सात्वे नमबर में आपका विकल्ब सी भारत छोड़ो आंदोलन बिल्कुल सही रहेगा आगे बढ़ते हैं आठवे नमबर पर सुभा चनर बोस ने सोतंदर भारत की सरकार का उदघाटन कहां पर किया था तो आठवे नमबर के प्रिश्ण के लिए आपका पहला विकल्ब सिंगापूर बिल्कुल सही है आगे बढ़ते हैं अपने नवे नमबर के प्रिश्ण पर और एक मिनट का समय देजिए इसे एजेस्ट करने के लिए ठीक अब हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं निम लिखित में से कौन सी जोड़ी सही है तो यहाँ पर क्या दिया गया है यहाँ पर हमारे क्रामतिकारियों के नाम दिये गया है उनसे सम्मंधित घटना के नाम दिया गया है इसमें से कौन सा जोड़ा सही है वही आपको बताना है तो नौमे प्रिश्ण में बिकल्फ भी सूरिसेन चटगाउं केस से सम्मानित है यही हमारा सही है बाकि सब गलत है आगे बढ़ते हैं अपने दस्वे नमर के प्रिश्ण पर तो दस एक मिनट का समय दीजिए कभी कभी चीजें गरबर हो जाती है दस्वे नमर में लिखा है भ दस्वे नमर में बिकल्फ भी चार्ल्स मेटकॉफ बिलकुल सही है ग्यारान नमर हम लोग बढ़ते हैं संयुत राज अमेरिका यू ऐसे के दक्षणी कैलिफोर्निया में मृत घाटी है और मृत घाटी किसका उधारण है यही आपको बताना है तो ग्यारमे नमर में बिकल्फ डी रिफ्ट घाटी बिलकुल सही है बारा नमर पर चलते हैं फ्रांस तथा इस्पेन के बीच सीमा बराने वाला जो परवत है उसका क्या नाम है फ्रांस और इस्पेन के बीच में जो सीमा रेखा का निधाना करता है वो पेरी नीज परवत करता है तेरा नमर पर चलते हैं निम्लिकित देसों में से किसके पास विस्व का सरबाधिक बाकसाइड का संचित भंदार है विसमें लॉक्साइड कहां पायाता है? विकल्ब डी, आॉस्ट्रिलिया, बिल्कुल सही रहेगा आगे भरते हैं, निम्लिकित में से किस नदी के तट पर बंदरीनाथ का प्रसिध मंदर इस्थित है तो बंदरीनाथ किस नदी के किनारे है? विकल्ब अलक नंदा, बिल्कुल सही है आगे भरते हैं, पंदरा नंबर पर उरुगवे दौर किस से सम्मान्धित है? तो उरुगवे दौर ये एक प्रकार की घटना है, ये किस से सम्मान्धित है? तो पंदरा नमबर का प्रिष्ण विकल्प ए WTO बिल्कुल सही है आगे बढ़ते हैं 16 नमबर पर 2011 की जनगर्णा के अनसार निम्न में से किस राज में जनसंख्या में कमी आई है जो जनसंख्या में कमी किस राज में आई है 16 नमर के लिए आपका विकल्प ए नागलेंड बिल्कुल सही है 17 नमर पर चलते हैं निम्न में से कौन मद्यान भोजन योजना को प्रारम और बेवस्थित नहीं करता है तो मद्यान भोजन योजना से कौन जुड़ा नहीं है बिकल्प D ठेकेदार इसके लिए सही रहेगा 18 नमर पर चलते हैं निम्नित में से कौन एक रवी की फसल है इन चार बिकल्पों में रवी की फसल कौन है इसके लिए आपका बिकल्प D 600 बिल्कुल सही है 19 नमर पर चलते हैं भारती रुपे का वाह मुल हाल ही में अउमूल्यन किया गया था, तो भारती रुपे का पिछली बार अउमूल्यन कब किया गया था, ये आपको बताना है, बहुत इंपोर्टेन प्रिष्ण है, आपके अर्थसास्त्र का, तो 19 नमर के लिए हमारा जो आंसर होगा, वो जुला बिकल्प C उसका नाम है सीमाकर चलिए आगे बढ़ते हैं आप देखें 21 नमबर से जो हमारा PDF है थोड़ा सा इसका सही नहीं है लेकिन फिर भी आप लोग समझ लीजिएगा सम्मिधान के ग्यारवी अनुसूचिक अनुसार पंचायत के 16 धिकार को कुल कितने बिसियों में रखा गया है तो पंचायत के 16 धिकार में टोटल कितने बिसे हैं 21 नमबर का विकल्प C आपका सही रहेगा 29 22 नमबर पर चलते हैं भारतिय सम्धान तदर्थ न्यायजिसों की निप्ति की ब्योस्था करता है ये किसके अनुसार होता है तदर्थ न्यायजिसों की जो निप्ति की जाती है वो किसके अनुसार होती है 22 नमबर में विकल्पे सरबोच न्यायले में की जाती है ठीक है तेश नमबर पर चलते हैं, केंदर राज सम्मंद्पर डॉक्टर पी बी राजमननार सम्म्मिती गठित की गई थी, तो पी बी राजमननार सम्मिती का गठन किस राज जी ने किया था, तेश नमबर में बिकल स्री तमिल नाडू, बिल्कुल सही है, चोविस नमबर पर आगे ये चीज कहां पर लिखी गई है, तो सबको पता होना चाहिए, ये जो राजी के नीती ने दे सकता तो हम लोग पढ़ते हैं, उसी में ये चीज लिखा गया है, यानि कि बिकल्प B हमारा सही रहेगा, 25 नमबर पचलते हैं, भारती समिधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीती से संबन्धित है, तो विदेश नीती से कौन सा अर्टिकल संबन्धित है, 25 नमबर में आपका विकल्प D, अर्टिकल 51, बिल्कुल सही है, आगे हम लोग 5 प्रिष्ण बिज्ञान के देखने वाले हैं, निमलिकित में से कौन सा वर्ड फिलू का विसानू है तो वर्ड फिलू का जो विसानू होते है, उसका क्या नाम होता है? 26 नमबर में बिकल्प D, H5N1, हमारा सही रहेगा, 27 नमबर पर चलते हैं, हिर्दय की धरकान को नियंतित करने के लिए सबसे आवस्यक जो खनिज होता है, उसका क्या नाम है? तो हिर्दय की धरकान के लिए जो सबसे उपयोगी खनिज होता है, वो आपका विकल्प C, Potassium होता है, आगे बढ़ते हैं 28 नमबर पर निमलित में से मुखता किसके लिए C10 संख्या, गुरवत्ता, प्राचल की रूप में प्रियोगत की जाती है, तो C10 संख्या किसके लिए प्रियोग में खिलाया जाता है, विकल्प C, डीजल के लिए प्रियोग में लाया जाता है, 29 नमबर पर चलते हैं, निमलिकित में से कौन सा रसायन किर्थिम वर्षा के लिए प्रियोग में लाया जाता है, तो किर्थिम वर्षा किसे होती है, 29 नमबर में विकल्प A, तर उत्तरदाई होता है तो तीस नमबर में कुल मिला के आपको बताना है कि रेडियो तरंगे कहां पर पाई जाती है आसान प्रिश्ण है सब को पता है रेडियो जो तरंगे होती है वो आयन मंडल में पाई जाती है इसको हम लोग आयनो इश्पियर भी कहते हैं आगे बढ़ एक मेंट का समय देजिए इसको थोड़ा सा हम लोग पहले अर्जेस्ट कर लेते हैं हाँ अब आगे बरते हैं अपने 36 नमबर से हिंदी गद्ध का सरप्रथम यूग किसे माना जाता है तो हिंदी गद्ध का जो पहला यूग होता है वो किसे माना जाता है 36 नमबर में विकल्प A भारतियंदु यूग बिलकुल सही है आगे आपको एक मुहावरा लिखा गया है इसको आपको पूरा करना है एक करेला इसके आगे क्या आएगा यही आपको बताना है एक करेला दूजा नीम चढ़ा ये पूरा मुहावरा होता है विकल्प D आपका सही रहेगा विकल्प इसमें कौन सी संधी है उसको बनाना है तो इस चार विकल्पों में इसका सही वाग कि कौन सा होगा बिकल्पों को फटा-फट देख लीजिए उसके बाद इसका सही आंसर बताईए यहाँ पर आपका बिकल्प D मैंने हस्ताक्षर कर दिये बिल्कुल सही रहेगा 40 नमबर पर बढ़ते हैं बिलोम सब्द के अनुचित जोड़े को पहचानी हैं तो यह बिलोम सब्द लिखे गए हैं इन में से जो अनुचित है यानि कि जो गलत है वो आपको बताना है तो इसके लिए आपका कौन सा सही रहेगा बिकल्प सी बिल्कुल सही रहेगा तो आगे हमारे जो 41 नमर के प्रिष्ण है यह अंग्रेजी के प्रिष्ण है यदि आपने अंग्रेजी कुछ भी नहीं पढ़ा है तो इन 5 प्रिष्णों को skip करके आगे बढ़ जाईए अगर आपने थोड़ा भूट भी अंग्रेजी पढ़ा है तो इन प्रिष्णों को आप देख लीजी यहाँ पर एक लंबा चौड़ा सा प्रिष्णों को सॉल्व कर लेते हैं यह प्रिष्णों को कहां से मिलेगा आप PDF डाउनलोड कर लीजिएगा टेलिग्राम चैनल में जाकर PDF को डाउनलोड कर लीजिएगा और आराम से बैट कर प्रिष्णों को होगा वो आपका बिकल्प ए हर confidence बिल्कुल सही रहेगा अब आपकी किसके grammar की question स्टार्ट होंगे तो चलिए grammar को ध्यान से देखिए find out the grammatical correct sentence यह चार्ड जो आपके sentence लिखे गए हैं इसमें से कौन सा सही है यह आपको बताना है वीडियो को pause करके जितना भी आपने अंग्रेजी grammar में पढ़ा है सारा नियम कानूं यहाँ पर लगा लिजेगा हम लोग यहाँ पर सिर्फ answer बता रहे हैं आपका दूसरा जो बिकल्प है it is your who are responsible for the downfall आपका दूसरा बिकल्प सही रहेगा 43 नमर पर चलते हैं the weather outside was extremely pleasant and hence we decide to इसके आगे कौन सा sentence आएगा इन चार बिकल्पों में से यह आपको 43 नमर में बताना है तो वीडियो पॉस करके अपना पूरा दिमाग इसमें लगाईएगा फिर अपने हिसाब से इसका अंसर बताने कोशिश करिएगा हम चलिए इसका अंसर बता देते हैं बिकल्प C decide to enjoy a morning ride on the open यह बिल्कुल सही रहेगा आगे 44 नमर में आपको एक प्रिश्न डारेक्ट इन डारेक्ट से मिलेगा तो यह आपको डारेक्ट सेंटेंस दिया गया है C said to her brother do not buy mangoes इसको आपको इन डारेक्ट में कनवर्ट करना है और इन डारेक्ट यह आधा सेंटेंस दे दिया गया है C asked her brother इसके बाद क्या आएगा यही आपको बताना है तो चोईस नमर में बिकल्प B not to buy mangoes बिल्कुल सही रहेगा 45 नमर का जो प्रिष्ण होगा वो active passive से सम्मधित प्रिष्ण होगा active में एक वाक्ष लिखा होगा do not insult your elders इसको आपको प्रिष्ण में convert करना है तो जो 45 नमर का आणसर होगा वो बिकल्प C होगा let your elders not be inserted by you तो अंग्रिय जी के प्रिष्ण को करने से पहले क्या करिएगा वीडियो को pause करके अपने हिसाब से इसका आंसर निकालिएगा उसके बाद जो हम solution बता रहे हैं उसको देखिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं 36 नमर में आपके reasoning के प्रिष्ण है हाँ भारत का पहला राष्टरिय खेल विश्व विद्याले किस राज में स्थापित किया गया है तो इंक्यान नमर में आपका विकल्प D मणीपूर बिलकुर सही रहेगा 52 नमर में विश्व बान की दिवस कब मनाया जाता है तो बिस्टुबान की दिवस मनाय जाता है 21 मार्च को option नमर B बिलकुर सही है 53 नमर पर global footprint network की स्थापना कब की गई थी तो global footprint network की स्थापना विकल्प C 2003 में क्लिया गया था भद्रा वन जीव अभ्यारन किस राज्य में है तो 54 नमर का जो प्रिश्ण है उसका जो हमारा answer होगा वो आपका विकल्प C करनाटक होगा आगे बढ़ते हैं अंतराष्टिय न्यायाले का मुख्याले कहां है सबको पता है है जो की स्थे जल लैंड में है वहाँ पर आपका अंतराष्टिय न्यायाले का मुख्याले है होगा इसका बिकल्प पहला वाला बिकल्प UAE यानि की United Arab Emirat बिल्कुल सही रहेगा प्रिंट यहां पर थोड़ा सा गड़बर आया है लेकिन आप लोग इसको समझ लीजेगा उत्तर प्रदेश में कुल कितने लोग सभा संस्देश छेतर हैं तो टोटल नमबर का जो हमारा आंसर होगा वो विकल्प C, फतेपूर, सीकरी हमारा सही आंसर हैगा 59 नमबर में निम्ण में से कौन सा देश जलवाईव परिवर्तन पर पेरिस समझ होते 2015 से 4 नमबर 2020 को अपचारिक रूप से अलग हो गया है तो जलवाईव परिवर्तन से कौन सा देश अपने आपको अलग कर लिया है विकल्प A, अमेर का यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही रहेगा 59 नमबर से आपके करंट अफेर्स के प्रिश्न स्टार्ट हो चुके हैं हाँ य बीडियो हम लोग बना रहे हैं और टोटल पचास बीडियो बनाएंगे आपके एकजाम यानि 24 तारिक तक तो आप इस बीडियो को भी देखते रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा महत्तपून करंट अफेर्स कराया जा रहा है एक बीडियो लेक्चर में हम लोग 10 प्रिश्ण कराते हैं इस प्रिकार अगर आप पचास बीडियो सॉल्व करेंगे तो टोटल आपके 500 प्रिश्ण सॉल्व हो जाएंगे वह 500 प्रिश्ण आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है के लिए आगे बढ़ते हैं साथ नम्मर पर वातायन अंतराष्टिय के सिखर सम्मान किसे दिया गया है साथ नम्मर का विकल्प भी रमेज पोकर यान निशनक बिलकुल सहीर है आगे बढ़ते हैं 31 नम्मर का प्रिशן थोड़ा सा बड़ा प्रिशन है इसको हम लोग स्वाल नहीं करते हैं आपको बताया गया है कि आप अपनी परिच्छेक लि वैस्विक सिक्छक पुर्षकार से किसे सम्मानित क्लिया गया है? तो 62 नंबर में रंजी सिंग डिसाले बिलकुल सही आंसर है 63 नंबर प्चलते हैं विस्ट बैंक ने कारोबारी सुगमता की संसोधित रैंकिंग रिपोर्ट हार्ली में जारी क्लिया गया है इस रिपोर्ट में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो कारोबारी सुगमता में भारत की कौन सी रैंकिंग है? 63 नंबर में आपका बिकल तीसरा 63 नंबर का जो ऑप्चन है वो हमारा C है और उसमें भी 63 वाँ इस्थान है ठीक है? आगे भरते हैं 64 नंबर पर किस संगठन ने भारत में विश्च की पहली कौन्टम कम्प्यूटर की एप्लिकेशन लैब इस्थापित करने के लिए इलेक्रोनिक्स और सुचना प्रोधोकी की मंत्राले के साथ भाग्यदारी क्लिया है ये जन्वरी 2021 की घटना है इसका आपका विकल्फ डी अमेजन बिलकुल सही रहेगा 65 नंबर पर चलते हैं एक बहुत ही महत्त्रपून प्रिश्चन है 2021 वर्ड एकनॉमिक्स फोरम की वार्सिक बैठक में के इंक्यानुवे संस्क्रण दादावोस एजन्डा 2021 की क्या थीम थी? तो दादावोस एजन्डा 2021 का थीम क्या थी? विकल्फ डी अक्रूसियल इयर टू रिबिल्ड ट्रस्ट विकल्फ डी यहाँ पर सही रहेगा आगे बढ़ते हैं अपने 66 नंबर के प्रिश्चन पर ट्रांस्पेरेंसी इंटरनेशनल दौराजारी भरष्टाचार धारणा सूचकांग CPI में भारत की क्या रैंकिंग है? तो भरष्टाचार में भारत की जो रैंकिंग है वो है कितना? 86 ओसर नंबर D यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा आगे बढ़ते हैं भारत का पहला डिजिटल विसुविद्याला कहां पर लॉंच किया गया है? तो भारत का जो पहला डिजिटल विसुविद्याला है वो केरल में बनाया जा रहा है विकल्प D आपका सही रहेगा 68 नंबर प्चलते हैं बित्वर्ष 2021-22 के लिए कुल कितनी रासी के बजट की पेस कस किया गया है यानि कि ये बजट वाला प्रिश्ण है टोटल भारत का कितना बजट पेस किया गया है तो इसके लिए बिकल्प A बेलकुल सही रहेगा 34,83,236 करोण रुपए का बजट प्रस्तुत किया गया है 69 नंबर पर चलते हैं संयुत राष्ट पूजी विकास कोस्क ने निम्न में से किस भारतिय को अपना कारिकारी सचिव निवक्त किया है तो कारिकारी सचिव किसे बनाया गया है 69 नंबर में आपका विकल्प D प्रिती से नहां आपके लिए बिलकुल सही रहेगा हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने 70 नंबर के प्रिश्ण पर एक मिनट का समय दीजे कभी कभी ये चीजे गरबढ़ हो जाती है फरवरी 2021 में अरब सागर में दुई पक्षिय सैन अभ्यास पैसेक्स में किस देश की नौसेना ने भारती नौसेना के साथ भाग लिया था तो पैसेक्स जो युद्ध भ्यास था उसमें किसने भाग लिया था उसमें भारत और इंडोनेशिया विकल्प भी आपका बिल्कुल सही रहेगा आगे कि जो आपके 5 प्रिष्ण है वो हिंदी गध्यास से सम्मधित प्रिष्ण है तो ये हिंदी गध्यास आप लोग आराम से पढ़ लीजिएगा पढ़ने के बाद इन 5 प्रिष्णों का आंसर दे सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, उसके बाद दूसरा भी आपको हिंदी गध्यान से सम्मधित प्रिष्ण है, इसको भी पढ़कर आप इन सहरी प्रिष्णों का आंसर दे सकते हैं, ठीक है, और ये आपको पढ़ अब आगे के जो हमारे प्रिष्ण है वो तालिका और ग्राफ के प्रिष्ण है अब तालिका और ग्राफ के बारे में एक चीज आपको बताना चाहेंगे कि हम लोग ग्राफ के प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे थे उसके अलावा हम लोग ने एक दो प्रैक्टिस सेट गनित क प्रेक्टिस हैट हम लोग कराते हैं उसमें कोई ब्यूज नहीं आता है जो गनित का प्रेक्टिस हैट कराते हैं उसमें कोई ब्यूज नहीं आता है ग्राफ का प्रेक्टिस हैट बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है लेकिन जब ब्यूज नहीं आते हैं तो एक निर जाना हो और कुछ कहना हो तो इन सारी चीज़ों को आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं चलिए मिलते हम लोग अपने अगले किसी प्राक्टिक सेट में आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद